फ्रेंड, हम आज के कंप्यूटर स्क्रीन पर और आप देख सकते हैं हम जो है इस योजना की ऑफिशियल वेबसाइट पर हैं। इसका यूआरएल है Bal Vikas dot mission Vatsalya U P dot in. आप इतना टाइप करेंगे तभी जो आप इस वेबसाइट पर आ जाएंगे, या फिर जो है इसका हम लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप वहां से भी इसमें आ सकते हैं। इस पे आने के बाद फ्रेंड सबसे पहले आपको ये जानना है कि इसमें किस तरह के बच्चों को शामिल किया गया है। तो उसके लिए आप इस पेज को स्क्रॉल करेंगे तो आप यहाँ पे नीचे आएंगे, देखेंगे इसमें बताया गया है उत्तर प्रदेश mukhyamantri bal seva yojana के अंतर्गत इसमें किस तरह के बच्चों को जो है लाभ दिया जाएगा। तो आप इसको पूरा रीड कर लेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। बाकी मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। यहाँ पे देखिए, एक तो बताया गया है कि ऐसे बच्चे जिनके माता-पिता या फिर माता या फिर पिता किसी की भी डेथ कोविड के वजह से हुई है, और दूसरा इसमें बताया गया है उनके गार्जियन या माता-पिता या माता या पिता में से किसी की भी डेथ सामान्य रूप से मतलब आकस्मिक मौत हुई है, तब जो है उनका देहांत हुआ है, तो उस तरह के बच्चों को जिनका कोई लीगल गार्जियन नहीं है उसको इसमें जो है वित्तीय सहायता दी जाएगी उनकी शिक्षा के लिए। उसमें जैसे देखिए यहाँ पे कोविड वाले जो बच्चे होंगे जो कोविड की वजह से अपने माता पिता खो दिए हैं उनको जो प्रतिमाह चार हज़ार रुपये का जो है पेंशन दिया जाएगा। इसी तरह जो सामान्य वाले हैं इसके लिए हम यहाँ पे देखिए आगे बढ़े जो ऑप्शन है इस पर हम क्लिक करेंगे। फ्रेंड इस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे कोविड की वजह से और यहाँ पे सामान्य वाला। तो आप देखिए कोविड वाले में क्या है कि जिनकी एज जीरो से अठारह साल तक की है, ऐसे बच्चे जिन्होंने अपने माता पिता को खो दिया कोविड की वजह से, उनको जो है क्या बताया जाए कि इसमें चार हज़ार रुपये तक की मंथली पेंशन दी जाएगी। और इसमें यह भी बताया गया है कि इस योजना के अंतर्गत एक से अठारह तक की आयु के बच्चे को कक्षा बारहवीं तक की निःशुल्क शिक्षा हेतु अटल आवासीय विद्यालय तथा कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय में प्रवेश कराए जाने का प्रावधान भी रखा गया है। इसी के साथ साथ ये भी बताया गया कि इस योजना के अंतर्गत आने वाले कक्षा नौ या उससे ऊपर की कक्षा में अथवा व्यावसायिक शिक्षा प्राप्त कर रहे अठारह वर्ष के बच्चों को लैपटॉप की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। इसी तरह से अगर बालिका है तो उसके विवाह के योग्य होने पर उनको जो है एक लाख एक हज़ार रुपये का जो है राशि अनुदान में दी जाएगी। ये उन बच्चों के लिए है जिनके माता पिता की डेथ कोविड की वजह से हो गई है। और इस, और फ्रेंड आप देख सकते हैं यहाँ पे इसमें जो सामान्य वाला है, सामान्य वाले में कई तरह के बच्चों को शामिल किया गया है। जैसे कि देख सकते हैं आप यहाँ पे बताया गया जिनकी एज अठारह वर्ष से अठारह वर्ष से तेईस वर्ष तक के बीच के बच्चे हैं, उनकी शिक्षा के लिए जो है राजकीय महाविद्यालय, विश्वविद्यालय, तकनीकी संस्थान से स्नातक डिग्री या फिर डिप्लोमा हेतु शिक्षा प्राप्त कर रहे हों। और इसी तरह से इसमें बताया गया है कि ऐसे छात्र जिनके माता तलाकशुदा स्त्री या परित्यक्ता हैं तथा उनके माता पिता या परिवार का मुख्य कर्ता जेल में है, अथवा ऐसे बच्चे जिन्होंने बाल श्रम अथवा भिक्षावृत्ति या बाल वैश्यावृत्ति से मुक्त कराकर परिवार या पारिवारिक वातावरण में समायोजित कराया गया हो, इस तरह के बच्चों को इसमें शामिल किया गया है। और उन परिवार के बच्चों को पच्चीस सौ रुपये जो है मंथली पेंशन दी जाएगी, मतलब अनुदान दिया जाएगा। तो फ्रेंड ये जो है इस योजना की पात्रता है। तो आपके घर में अगर ऐसा कोई है या फिर अगर आपके आसपास आपके गांव में है अगर कोई, तो आप जो है उनका इस योजना में रजिस्ट्रेशन करवा कर आवेदन करवा कर उनको लाभ दिला सकते हैं। बाकी इसमें किस तरह से आवेदन करना है, क्या प्रोसेस है, उस पर मैं लेकर चलता हूँ आपको। तो आप यहाँ पे देखेंगे डाउनलोड का एक ऑप्शन मिलेगा आपको होम पेज के बगल में डाउनलोड का, और यहाँ पे देखिए उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री बाल सेवा जियो। आप सिंपली अगर इस पर क्लिक करेंगे तो आपको एक pdf मिलेगा। ये pdf आपको डाउनलोड होगा जो कि 10 पेज का pdf होगा, और इस pdf का जो है लिंक हम आपको डायरेक्ट वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देंगे, आप वहाँ से उसको डाउनलोड कर लेंगे और इसको रीड कर लेंगे। जो मैंने आपको दिखाया वही चीज़ जो है इसमें मेंशन की गई है। इसमें आपको योजना के बारे में सारी जानकारी दी गई, जिसको आप फॉर्म फिल कर सकते हो, फॉर्म को सबमिट कर सकते हो, उसका लाभ ले सकते हो, कौन कौन सा डॉक्यूमेंट देना है, कहाँ पे फॉर्म को सबमिट करना है, किस तरह से फॉर्म को फिल करना है, सारी प्रोसेस जो है इस pdf में आपको समझाई गई है। तो यहाँ पे देखिए इसे बताया गया योजना हेतु अन्य शर्तें, मतलब पात्रता के लिए। इसमें बताया गया लाभार्थी अनिवार्य रूप से उत्तर प्रदेश का मूल निवासी होना चाहिए और एक परिवार के सभी बच्चों की योजना का लाभ मिल सकेगा। इसी तरह से 1 मार्च 2020 को या फिर इसके उपरोक्त दो श्रेणियों में आने वाले बच्चों को ही योजना का लाभ दिया जाएगा। और यहाँ पे देखिए बताया जाए योजना के अंतर्गत देय लाभ की श्रेणियाँ, जो मैंने आपको दिखाया कितना इसमें अमाउंट आपको मिलेगा बच्चे को, वो सब इसमें बताया गया है। इसी तरह से अगर आप इसमें आएंगे तो इसमें बच्चों को और भी क्या क्या बेनिफिट्स दिया जाएगा वो सब इसमें एक्सप्लेन किया गया है। इसी तरह से फ्रेंड आप नीचे आएंगे तो इसमें जो आपको फॉर्म मिलेगा, फॉर्म किस तरह से फिल करना है ये भी दिखाया गया है। अब इसमें ये भी बताया जाएगा कि फॉर्म जब आप फिल करेंगे तो फॉर्म को कहाँ पे हमें ज-, जमा करना होगा, कहाँ पे सबमिट करना होगा कि हमारा फॉर्म जो है सक्सेसफुली वेरीफाइड हो और हमें योजना का लाभ मिले। तो इसमें देखिए बताया गया कि आवेदन पत्र ग्रामीण क्षेत्रों में, मतलब अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो आपका जो ग्राम विकास अधिकारी या फिर ग्राम पंचायत अधिकारी के पास या फिर विकास खंड या सीधे जिला प्रोबेशन अधिकारी कार्यालय में जमा होगा। इसी तरह से अगर आप शहरी क्षेत्र से हैं तो शहरी क्षेत्र में लेखपाल के पास या फिर तहसील या फिर सीधे जिला प्रोबेशन अधिकारी के कार्यालय में जमा कराया जाएगा। इसी के साथ निर्धारित प्रारूप पर भरे स्वयं सत्यापित व सभी संलग्नों के साथ आप प्राप्त आवेदन ही मान्य होंगे। मतलब कि इसमें जो भी डॉक्यूमेंट आपको दिया जाएगा उन सब पे आपका सिग्नेचर होना चाहिए, तभी जो एप्लीकेशन मान्य किया जाएगा। और इसमें यह बताया गया है कि माता-पिता या माता-पिता की मृत्यु से 2 वर्ष के भीतर आवेदन करना अनिवार्य होगा तथा किसी भी बच्चे को अनुमोदन की तिथि से लाभ अनुमन्य होगा। यानी कि फ्रेंड आप जब इसमें किसी का रजिस्ट्रेशन कराएंगे तो जो है उनके माता-पिता के डेथ हुए 2 वर्ष के भीतर इसमें जो है आवेदन किया जाएगा और आवेदन जैसे ही रिसीव होगा उस रिसीविंग डेट से ही बच्चे को जो है इसका लाभ मिलना स्टार्ट हो जाएगा। इसी तरह से उपरोक्त आवेदन पत्रों का सत्यापन ग्रामीण क्षेत्रों में खंड विकास अधिकारी तथा शहरी क्षेत्रों में उप जिला अधिकारी द्वारा किया जाएगा। जो प्रमाण पत्र हम डालेंगे उनका सत्यापन इस तरह से किया जाएगा। इसी तरह से फ्रेंड आप देखेंगे।
योजना के अंतर्गत लाभार्थियों का सत्यापन, सत्यापन किस तरह से किया जाएगा? योजना का लाभ प्राप्त कर रहे लाभार्थियों का प्रतिवर्ष ग्रामीण क्षेत्रों में विकास खंड तथा शहरी क्षेत्रों में तहसील के माध्यम से सत्यापन कराया जाएगा तथा पात्र या फिर अपात्र होने के कारण या मृतक पाए जाने लाभार्थियों की सत्यापित सूची जिला प्रोबेशन अधिकारी को उपलब्ध कराई जाएगी। जो लोग जिनकी डेथ हुई है उसकी जो पूरी सूची जो है उनको उपलब्ध कराई जाएगी, उसी के हिसाब से जो इनमें दिया जाएगा। अभी देखिए योजना के अंतर्गत लाभार्थी के अपात्र होने के कारण, मतलब कौन कौन इसमें अपात्र हो सकते हैं। देखिए लाभार्थी की मृत्यु हो गई हो और लाभार्थी की उम्र 18 वर्ष से अधिक हो गई। फ्रेंड इसमें आवेदन करने के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे देख सकते हैं आप, कौन कौन से दस्तावेज लगेंगे। ये देखिए सबसे पहले पूर्ण आवेदन पत्र बच्चे व वर्तमान अभिभावक की नवीनतम फोटो सहित, यानी कि आप जो फॉर्म फिल करेंगे उस फॉर्म में जो है जो भी इनका वर्तमान में अभिभावक होगा उनका जो है फोटो इसमें लगेगा। इसी के साथ साथ माता या पिता या फिर दोनों जैसी भी स्थिति हो का मृत्यु प्रमाण पत्र, अगर बच्चे की पिता नहीं है तो उनका मृत्यु प्रमाण पत्र, अगर माता नहीं है तो उनका मृत्यु प्रमाण पत्र, अगर दोनों नहीं है तो उसमें भी जो है दोनों का मृत्यु प्रमाण पत्र लगेगा। इसके बाद बच्चे का आयु प्रमाण पत्र, परिवार रजिस्टर की नकल तथा किसी सरकारी दस्तावेज की प्रति जिसमें आयु का उल्लेख हो, मतलब आयु प्रमाण पत्र बच्चे का देना होगा। इसके साथ संबंधित श्रेणी के शिक्षण संस्थान में पंजीयन का प्रमाण पत्र और उत्तर प्रदेश के निवासी होने का घोषणा पत्र, इसके साथ आय प्रमाण पत्र। और ये बता दीजिए कि माता व पिता दोनों की मृत्यु होने की स्थिति में आय प्रमाण पत्र आवश्यक नहीं है। आप इनको रीड करेंगे, ये बहुत ही ज़रूरी है। इसके बाद आप नीचे आएंगे, आप इसको पूरा डिटेल में पढ़ लीजिएगा फ्रेंड। आप जब नीचे आएंगे फ्रेंड देखिए यहाँ पे जो फॉर्म हम फिल करेंगे वो फॉर्म इसी pdf में आपको मिल जाएगा सेवन नंबर पेज पर। देखिए यहाँ पे आवेदक का बच्चे के साथ क्या संबंध है, यहाँ से माता पिता संरक्षक स्वयं, आप यहाँ से टिक लगाएंगे। इसके बाद बच्चे का नाम हिंदी में, बच्चे का नाम इंग्लिश में, जन्म तिथि, जिला डालेंगे, माता का नाम डालेंगे, बच्चे की माता की स्थिति जीवित या मृतक वो डाल देंगे, बच्चे की तिथि व कारण, मतलब मृत्यु की तिथि व कारण आप उसको फिल कर लेंगे। एंड इसके बाद बच्चे के पिता का नाम, बच्चे के पिता की स्थिति क्या है, जीवित है या मृतक है, और अगर मृतक हैं तो उनकी जो है मृत्यु की तिथि तथा कारण इसमें डाला जाएगा। संरक्षक का नाम एवं पूर्ण पता जिसके संरक्षण बच्चा वर्तमान में है, मतलब कि अगर माता या पिता की डेथ होने के बाद बच्चा किसके जो है देखरेख में पल बढ़ रहा है, उनकी डिटेल यहाँ पे आप पूरे एड्रेस के साथ फिल करेंगे। संरक्षक का बच्चे से संबंध, मतलब बच्चा भी जिसके पास है उनका उनसे क्या संबंध है, यहाँ पे आप मेंशन करेंगे। और पूछा जा रहा है क्या लाभार्थी का परिवार उत्तर प्रदेश का निवासी है, तो आपको यहाँ पे हाँ करना है। अगर उत्तर प्रदेश का निवासी नहीं होगा तो जो है इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। इसके बाद पूरा पता आप यहाँ पे फिल करेंगे, अस्थायी पता, वर्तमान पता। और इसमें बताया जाए कि क्या संरक्षक के परिवार की वार्षिक आय दो लाख रुपए से कम है माता पिता दोनों की मृत्यु होने की स्थिति में लागू नहीं है। यानी कि पहले भी बताया गया था कि अगर माता पिता दोनों की मृत्यु हो गई है तो आय प्रमाण पत्र नहीं लगेगा। अगर माता पिता में से कोई एक जीवित है तो दो लाख रुपए से कम की जो है वार्षिक आय इनकी होनी चाहिए, तो आप इसको फिल कर लेंगे। और परिवार के सदस्यों का विवरण आयु सहित, मतलब परिवार में कितने सदस्य हैं उनकी डिटेल उनकी उम्र के साथ इसमें मेंशन करनी होगी। आवेदक का मोबाइल नंबर अगर हो तो डाल सकते हैं, आवेदक का आधार कार्ड संख्या डाल सकते हैं, खाता धारक का नाम डालेंगे, खाता धारक के बच्चे से संबंध क्या है वो डाल देंगे, मतलब अगर बच्चा है तो उसका जो मुखिया होगा जिसके यहाँ बच्चा अभी है उनका जो संरक्षक होगा तो उनका जो है खाता नंबर डालेंगे, उनका नाम डालेंगे, बच्चे से उनका संबंध डालेंगे और खाता किस ब्रांच में है उस ब्रांच का क्या पता है, आईएफएससी कोड क्या है, वो सब यहाँ पे फिल कर लेंगे। बाकी आप इसको रीड करेंगे, उसको अपने हिसाब से फिल करेंगे, आपकी केस में जो सही लगता है आप उसको मेंशन करेंगे। इसके बाद देखिए निम्न अभिलेख प्रमाण पत्र संलग्न करें, मतलब फॉर्म जब फिल करेंगे आप उसमें आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट देना होगा आपको देखिए इसमें बताया गया है। सबसे पहले बैंक पासबुक की छायाप्रति, इसके बाद फोटो पहचान पत्र में PAN card, pension photo ID card या फिर आधार कार्ड या वोटर कार्ड या ड्राइविंग लाइसेंस या पासपोर्ट या बैंक पासबुक या सरकारी नौकरी में कार्यरत हैं, इसमें से कोई भी एक जो है फोटो पहचान पत्र के तौर पे दे सकते हैं। देख सकते हैं विधिक रूप से गोद लेने का प्रमाण पत्र यदि लागू हो तो, अगर बच्चे को कोई गोद लिया है तो उसका अगर प्रमाण पत्र होगा तो आप उसको भी दे सकते हैं, या फिर माता या पिता या फिर माता पिता दोनों जैसी भी स्थिति हो का मृत्यु प्रमाण पत्र, मृत्यु प्रमाण पत्र माता पिता का देना होगा। अगर माता जिंदा है तो पिता का मृत्यु प्रमाण पत्र, अगर पिता जिंदा है तो माता का मृत्यु प्रमाण पत्र, अगर दोनों नहीं है तो दोनों का मृत्यु प्रमाण पत्र हमें इसमें जो है देना होगा। इसमें एकल माता या पिता के जीवित रहने की स्थिति में आय प्रमाण पत्र, माता और पिता दोनों की मृत्यु की स्थिति में आवश्यक नहीं है। आय प्रमाण पत्र मैंने आपको बताया, अगर माता या पिता में से कोई एक जिंदा है तो जो है आय प्रमाण पत्र देना होगा, जो कि वार्षिक में दो लाख रुपए से कम का होना चाहिए। बच्चे का आयु प्रमाण पत्र यहाँ पे देना होगा। और इसके बाद संबंधित श्रेणी के शिक्षण संस्थान में पंजीयन का प्रमाण, बच्चा भी जहाँ पे पढ़ रहा है उसका जो है मार्कशीट होती है उसको भी आप इसमें लगा सकते हैं, शिक्षण संस्थान से आपको मिल जाएगी। और निर्धारित प्रारूप पर शपथ पत्र, शपथ पत्र आपको मिलेगा, आप उसको फिल करेंगे, इसी pdf में वो भी मिल जाएगा आपको। इसके बाद आप नीचे आएंगे, यहाँ पे आवेदक का हस्ताक्षर एवं बायां अंगूठे के निशान, पूरा नाम डालेंगे, पता डालेंगे, उनका यहाँ पे अंगूठा का निशान या हस्ताक्षर कराएंगे। बाकी देखिए घोषणा पत्र आपको मिल जाता है, आपको इसको पूरा फिल कर लेना है। यहाँ पे आवेदक का नाम डालेंगे, रिलेशन डालेंगे, इसके बाद मृतक या जीवित ये यहाँ पे फिल कर देंगे। मूल रूप से उत्तर प्रदेश का निवासी हूँ, मेरा अस्थायी पता, यहाँ पे पूरा अस्थायी पता टाइप कर देंगे, वर्तमान पता यहाँ पे टाइप कर देंगे। बालक या बालिका मतलब जिसके नाम से आप आवेदन कर रहे हैं, बालक है या बालिका, उसका नाम डालेंगे और यहाँ पे उसकी जन्म तिथि डालेंगे, जन्म स्थान डालेंगे और यहाँ पे शपथकर्ता के हस्ताक्षर, उनका यहाँ पे नाम और पता के साथ हस्ताक्षर करवा लेंगे। सत्यापनकर्ता के हस्ताक्षर, पद नाम आप इसको यहाँ पे छोड़ देंगे। इसके बाद देखिए यहाँ पे ये जो है उप जिला अधिकारी शहरी क्षेत्र हेतु खंड विकास अधिकारी ग्रामीण क्षेत्र की संतुष्टि। यहाँ पे देखिए इस तरह से जो है इन सभी डॉक्यूमेंट जो मैंने आपको पढ़ के दिखाया उस सबको और इन सबको जो है आपको अटैच करके विकास खंड अधिकारी के पास ले जा करके जमा कर देना होगा। अगर ग्रामीण क्षेत्र से हैं तब, अगर आप शहरी क्षेत्र से हैं तो उप जिला अधिकारी के पास आपको जा करके अपने इन सभी डिटेल्स को सबमिट करनी होगी, उनके द्वारा सत्यापन किया जाएगा, तब जो है आपको इस योजना का लाभ मिलेगा। तो फ्रेंड आशा करते हैं वीडियो आपको काफ़ी हेल्पफुल लगा होगा। अगर आपको इसमें कोई भी और कन्फ्यूज़न है तो आप हमसे कमेंट में पूछ सकते हैं, हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे। फ्रेंड इस फॉर्म को आप जैसे सबमिट कर देंगे, जैसे फॉर्म का सत्यापन हो जाएगा, जिस डेट से सत्यापन होगा उसी डेट से जो है बच्चे को लाभ मिलना स्टार्ट हो जाएगा। और इसमें आप एक बात ध्यान दीजिएगा कि जिसका भी आप फॉर्म फिल कर रहे हैं उनके माता-पिता के डेथ हुए दो साल से कम ही हुआ होगा तभी जो है फॉर्म अप्लीकेबल माना जाएगा। अगर दो साल से ज़्यादा है तो फॉर्म ऑटोमेटिक रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड आप जो है इन सब बातों का ध्यान देंगे तभी जो आप इस फॉर्म को फिल करवाएंगे। तो फ्रेंड मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।